हर इंसान चाहता है कि किसी न किसी स्त्री को अपने वश में करे और आपका अगर खोया हुआ प्यार है तो पल भर में दौड़ती हुई आपके पास में आएगी। अगर आप किसी लड़की से प्यार करते हैं, उसको पाना चाहते हैं, वो आपको भाव नहीं देती है, आप उसको पल भर में अपने वश में करना चाहते हैं, उसको अपने प्यार में पागल करना चाहते हैं, तो आज का ये वीडियो पूरा ध्यान से देखिए मेरे भक्तों। आज मैं जो टोटका बतलाऊंगा आज तक किसी ने भी आपको नहीं बतलाया होगा और ये एक आजमाया गया टोटका है। इससे अब तक मैंने सत्तर से अस्सी हज़ार लोगों का मैंने वशीकरण पूरा किया है और बहुत ही जल्दी ये असर दिखाता है। ये एकदम लड़की को आपके प्यार में दीवानी बना देगा, ठीक है। तो आइए मेरे भक्तों बतलाते हैं कैसे इस टोटका को करना है, इसमें कौन-कौन से चीज़ का प्रयोग करना है। मेरे भक्तों इसमें आपको सिर्फ दो रुपया का खर्चा है। सिर्फ दो रुपया में ही आप किसी भी स्त्री या पुरुष को पल भर में अपने प्यार में पागल कर सकते हैं, वो भी हमेशा हमेशा के लिए। अपने घर में ही बैठे किसी को मालूम ही नहीं चलेगा और आप उसको हमेशा हमेशा के लिए अपने वश में कर लीजिएगा। मेरे भक्तों इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। बहुत सारे लोग हैं कि वीडियो भागा भागा कर देखते हैं, इसलिए उनको समझ में नहीं आता है। इसलिए ध्यान से देखिए, छोटी सी वीडियो आपकी किस्मत बदल देगी। किसी भी स्त्री को वश में करना चाहिएगा, वो पल भर में आपके वश में हो जाएगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी को दबा दीजिए, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे वो सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। तो आइए बतलाते हैं मेरे भक्तों, आपको करना क्या है, अक्षत लेना है। सबसे पहले आपको अक्षत लेना है, ठीक है। उसके बाद में दो लवंग लेना है और एक ये जो पत्ता देख रहे हैं आप, मनी प्लांट का पत्ता है। मनी प्लांट का पत्ता जादू टोना टोटका में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है इसका। अगर एक बार किसी के ऊपर मनी प्लांट के पत्ता और लवंग के साथ वशीकरण कर दिया गया तो हमेशा हमेशा के लिए वो स्त्री आपके प्यार में दीवानी हो जाती है। मेरे भक्तों आप लोग से विनती करूंगा कि इस टोटका मंत्र को किसी गलत व्यक्ति के पास नहीं पहुंचने दीजिएगा। आप इसको ध्यान से याद करके संभाल के रखिएगा। आप जीवन में कभी भी हजारों लड़की को भी अपने वश में कर सकते हैं, ठीक है। तो आइए बतलाते हैं कैसे क्या करना है। सबसे पहले आपको करना क्या है, ध्यान दीजिएगा मेरे भक्तों।
दो जो लवंग है, दोनों लवंग को अपने सर से आपको सात बार घुमाना है। सात बार घुमाने के बाद में आपको क्या करना है, इस मनी प्लांट के पत्ते से आपको गोल गोल इस पर, इस प्रकार से आपको सात बार घुमा देना है। उसके बाद में अलग में रख देना है इस लवंग को। उसके बाद में आप जिस लड़की को अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं उसका नाम लिखेंगे इस पत्ते पे। अगर स्त्री कर रही है किसी पुरुष को वश में करने के लिए तो उस पुरुष का नाम लिखेगी। जैसे कि मान लीजिए आप किसी लड़की को, किसी स्त्री को अपने वश में करना चाहते हैं और उसका नाम है श्वेता कुमारी, तो यहाँ पे लिखेंगे श्वेता, ठीक है। यहाँ पे लड़की का नाम लिखेंगे, ठीक है। ध्यान से देखिएगा मेरे भक्तों, यहाँ पे आपको क्या करना है, श्वेता लिखना है, ठीक है। यहाँ पे लिख दिए श्वेता, लड़की का नाम लिख दिए। यहाँ पे नीचे में आपको करना क्या है, बीच में, इसके ठीक बीचों बीच में आपको प्लस का चिन्ह देना है। नीचे में आप अपना नाम लिखिएगा, जैसे कि आपका नाम है मुकेश, यहाँ पे लिख दिए मुकेश। ध्यान से देखिएगा मेरे भक्तों, तभी आपको समझ में आएगा। और ये जो लड़की का नाम लिखा गया है, इसके बगल में आपको लड़की के माँ का या पिता का नाम आपको लिख देना है। किसी एक का नाम जरूर मालूम होना चाहिए, तब जाके ये तीव्र वशीकरण होगा। सिर्फ पल भर में ही होगा, किसी को मालूम भी नहीं चलेगा और वो लड़की आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी। जैसे कि मान लेते हैं कि लड़की का पिता का नाम है यहाँ पे संतोष, संतोष सहनी, चाहे जो भी हो आपको लिखना है संतोष, ठीक है। यहाँ पे लिख दिए संतोष। और इसके बगल में आपको आप अपने पिता या माता का नाम, किसी एक व्यक्ति का आपको नाम लिखना है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आपके माता का नाम है यहाँ पे कलावती देवी, तो यहाँ पे लिखेंगे कलावती, ठीक है, यहाँ पे लिख दिए। इसके ठीक नीचे आपको एक स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है। ध्यान से देखिएगा मेरे भक्तों, मैं जैसे बना रहा हूँ वैसे आपको बनाना है। और कहीं भी दिक्कत हो तो नीचे कमेंट में कमेंट कीजिए, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। इसके बाद में आपको यहाँ पे स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है, ठीक है। स्वास्तिक का चिन्ह यहाँ पे बना देना है और यहाँ पे लिखना है, ध्यान से देखिएगा मेरे भक्तों, ओम सा उसके बाद में नीचे में आपको लिखना है श्रीम, ठीक है, ओम सा श्रीम। यहाँ पे स्वास्तिक का चिन्ह, यहाँ पे लड़की का नाम, यहाँ पे लड़की के पिता या माता का नाम, प्लस का चिन्ह देना है। लड़का का नाम यहाँ पे रहेगा, लड़का के पिता या माता का नाम रहेगा, यहाँ पे स्वास्तिक का चिन्ह रहेगा। इसके बाद में आपको करना क्या है, ध्यान दीजिएगा मेरे भक्तों, इस टोटका को आपको रविवार के दिन, शुक्रवार के दिन और मंगलवार के दिन, इन तीनों दिनों में आप कभी भी कर सकते हैं, किसी भी दिन कर सकते हैं, ठीक है। करने से पहले आपको नहा धोकर फ्रेश हो जाना है, ठीक है, उसके बाद ही करना है। इसके बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा, जो अक्षत है, अक्षत को अपने दाहिने हाथ में इस प्रकार से लेना है और पत्ते को आपको बाएं हाथ में इस प्रकार से लेना है। उत्तर दिशा की ओर घूम करके बैठ जाना है और आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा, इस अक्षत को अपने सर से, अपने माथे से एक बार स्पर्श करा के इसको क्या करेंगे, बीच में इस प्रकार से हम रख देंगे, ठीक है। इसके बाद में जो दो लवंग है अपने सर से इसको स्पर्श कराए हैं सात बार। इसके बाद में क्या करेंगे, इसको दोनों को हम यहाँ पे रख देंगे, ठीक है। रखने के बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा, अपने मन में इस लड़की का चेहरा अपने मन में बसा लेना है। जिसका आप वशीकरण कर रहे हैं उसका चेहरा अपने मन में बसा लेना है। चेहरा मन में बसाने के बाद में आपको करना क्या है, इस लड़की का नाम आपको लेते रहना है। करीबन आपको 21 बार इस लड़की का नाम लेना है। उसके बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा, इस बने हुए टोटकों को, किया गया टोटका को आपको करना क्या है, किसी भी बहते हुए पानी में, चाहे वो नदी हो या तालाब हो, आपको करना क्या है, ले जाकर उसमें छोड़ देना है। इस प्रकार से अपने हाथों में लेना है, लड़की का चेहरा अपने मन में बसाना है और लड़की का सात बार नाम लेकर क्या करेंगे, बहते हुए पानी में छोड़ देंगे इस प्रकार से, ठीक है। उसके दो घंटे के भीतर में ये असर शुरू हो जाएगा। उस लड़की के दिलो दिमाग में आपके लिए प्यार भर जाएगा और हमेशा हमेशा के लिए वो लड़की आपके प्यार में तड़पने लगेगी। आप उसको जो बोलिएगा वो वही करेगी, आपके बिना एक पल भी नहीं रह पाएगी। मेरे भक्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल घंटी को दबा दीजिए, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।